पिछले दिनों प्रदेश के मंत्री ताम्रध्वज साहू ने रिसाली क्षेत्र के वार्डों को कुछ ग्रामीण क्षेत्रों के साथ जोड़कर नगर पालिका निगम बनाने की बात कही थी। इस बाबत उन्होंने जिला के सक्षम अधिकारियों व भिलाई निगम के आयुक्त सुंदरानी को भी आवश्यक जानकारी देने के निर्देश दिए थे। किसी भी क्षेत्र को नगर निगम बनाने की प्रशासनिक प्रक्रिया के बारे में भिलाई के जानकार आयुक्त एसके सुंदरानी ने poorab times को यह बताया।
किसी भी क्षेत्र को, परिक्षेत्र को नगर निगम बनाने के लिए राज्य शासन उसकी उद्घोषणा करता है और उसके बाद प्रस्ताव बनाए जाते हैं, परिसीमन होता है। परिसीमन तैयार होने के बाद नगर निगम अधिनियम की धारा 4 के तहत प्रारंभिक प्रकाशन किया जाता है और प्रारंभिक प्रकाशन होने के बाद दावे आपत्ति और वार्डों का परिसीमन ये सब किया जाता है। उसके बाद जिस दिन राज्य शासन द्वारा अंतिम प्रकाशन किया जाता है उस दिन से नगर निगम उद्भव होता है, उस दिन से नगर निगम प्रभावशील हो जाता है।
सर, ये रिसाली एक निगम बनने के बाद विकास कार्यों में किस प्रकार से तेजी आ पाई?
इस संबंध में मेरा कुछ कहना ठीक नहीं है। सभी नगर निगम अपने अपने तरीके से काम करते हैं और जैसा भी शासन चाहेगा वैसा निगम काम
सर, निगम क्षेत्र अगर बनता है रिसाली, वहाँ पे आबादी कितनी है?
करेगा। नगर निगम अधिनियम के मान से किसी भी नगर निगम की आबादी 1 लाख से ज़्यादा होनी चाहिए और उसी के हिसाब से शासन निर्णय
रिसाली में है इतनी आबादी?
लेगा। रिसाली जोन की आबादी 1 लाख है।
चुनाव के पहले की गई घोषणा पर अमल करने की प्रक्रिया मंत्री ताम्रध्वज साहू ने प्रारंभ कर दी है। अब देखने वाली बात यह होगी कि रिसाली जोन के 12 वार्ड व आसपास के 10 ग्राम पंचायत इलाकों को जोड़कर शासन कब तक रिसाली नगर पालिका निगम बनाता है।